इस नेकलेस और जिस लड़की को तुम लोगों ने देखा उसी के अरॉंड हमारा आज का पूरा चैप्टर रिवॉल्व करेगा तो इस लड़की को जिसका नाम मेथिल्डा होता है उसे अपने लाइफ के 10 साल इस नेकलेस के चलते वेस्ट करना पड़ा और एड़ दे एंड उसे इस नेकलेस के बारे में ऐसा सच पता चलता है जिसे वो सुनकर बहुत ही ज़्यादा सौक्ट हो जाती है तो आखिर वो सच क्या था इससे जानने के लिए तो तुम लोगों को इस वीडियो को पुरा एंड तक देखने होगा तो हमारी पहली कैरेक्टर है मेथिल्डा जो की सबसे इंपोर्टेंट कैरेक्टर होने वाली है इस फूरे प्ले में Second Character है Mr Lalsel जो कि Methilda के husband है Third Character है M.M.E. Forrester जो कि Methilda की दोस्त है और ये काफी ज़्यादा rich lady है तो आप चलो हम लोग इस chapter को आप line by line जान लेते हैं Methilda एक बहुती pretty young lady थी जिसका birth destiny की गल्थी के वज़ह से एक clerk के यहाँ होता है वो बहुत ही ज़्यादा उदास रहा करती थी क्योंकि उसके पास कोई भी डावरी नहीं था देने के लिए उसके पास कोई भी होप नहीं था कि वो किसी अमीर घर में उसके साधी हो इसलिए at the end उसकी साधी एक कलर्क से होती है जो कि Board of Education में काम करता था मेथिल्डा काफी सिंपल थी और काफी अनहपी रहा करती थी उसका ये feeling था कि उसका ये मानना था कि वो दुनिया की हर delicacies और luxuries के लिए ही पैदा हुई है बनी है मेथिल्डा जिस apartment में रहा करती थी वहाँ के जो walls थे वो काफी ज़्यादा सैबी थे chairs भी बहुत अची नहीं थी और ये सारी चीजे उसे बहुत परेशान किया करती थी और उसे गुस्सा दिलाया करती थी उसकी एक friend थी चोकि काफी ज़्यादा rich थी और वो ignore किया करती थी कि वो उसके पास नाजा मिलने के लिए और ऐसा क्यूँ क्योंकि जब भी वो अपने दोस्से मिलकर आती थी वो अपस तो वो काफी ज़्यादा उदास रहा करती थी और अपने लाइफ से बहुत ही ज़्यादा disappointed पुरे दिन रहा करती थी अब एक इवनिंग मेथिल्डा के husband बहुत ही खुसी खुसी एक बड़े से envelope के साथ घर आते है और मेथिल्डा को कहते है मेथिल्डा मैं तुम्हार लिए आज कुछ ले कर आया हूँ अब मेथिल्डा वो envelope को तुरंत ही लेती है और खोल कर देखती है उस envelope के अंदर एक बहुत ही सुन्दर सा card था और वो उस card में एक invitation था एक बहुत ही grand party का जिसमें वो दोनों invited थे उसके husband ने सोचा कि मेथिल्डा इस card को देखके बहुत ही ज़्यादा खुस हो जाएगी क्योंकि वो इस सब चीज की सौकीन है लेकिन इसका उल्टा होता है मेथिल्डा card को देखकर उसे table पे fake देती है और कहती है मैं इस card का क्या करूँ अब मेथिल्डा का husband बोलता है मुझे लगा था कि तुम बहुत ही ज़्यादा खुस होगी इस card को देखके ये तुम्हारे लिए बहुत ही अच्छा occasion होगा तुम कभी भी बाहर नहीं जाती हो और ये perfect occasion होगा कि तुम कहीं बाहर जा रही हो सबी quiz कर रहे थे कि उन्हें ये card मिले लेकिन selected employees को ये card मिला और उनमें से मैं हूँ जिसे ये card मिला अब ये सुनते ही methilda irritated eye में उसे देखती है और कहती है तुम्हें क्या लगता है मुझे इस occasion में पहनने के लिए मेरे पास कौन से कपड़े है अब ये सुनते ही उसका husband stammer करते हुए कहता है जो dress तुम मेरे साथ theater में पहन के जाती हो वो तुम पे बहुत ही जादा pretty लगता है वो क्यों नहीं तुम पहन लेती हो अब ये सुनते ही methilda silently खड़ी रहती है अब उसका husband बोलता है क्या दिक्कत है मुझे बताओ अब methilda अपने गुसे पे control करती है और बहुत ही calm voice में reply करती है कुछ नहीं मेरे पास कोई भी dress नहीं पहनने का बस यही दिक्कत है मेरे साथ अब उसका husband उससे पूछता है methilda तुम मुझे बताओ कि एक अच्छा dress जो की तुम party में पहन सकती हो वो कितने तका जाएगी अब methilda थोड़ा सोचती है और एक hesitated voice पे कहती है मैं तुम्हें exactly तो नहीं बता सकती कि कितने में एक अच्छी dress आ जाएगी लेकिन अप्रॉक्स 400 फ्रांसीज में पहनने लेक ड्रेस तो आही जाएगी अब ये सुनते ही उसके husband का जो face होता है वो pale पड़ जाता है क्योंकि obvious सी बात है कि उसका husband इतना नहीं कमाता था इसलिए ये सुनते ही उसे जटका लग जाता है कि इतना पैसा वो कहां से दे पाएगा लेकिन उसके पास उसके saving बची वी थी जो कि उसने gun खरीदने के लिए बचाई थी ताकि वो next summer जाके अपनी दोस्तों के साथ अच्छे से हंट कर पाए लेकिन अब उसका husband reply करता है कोई बाते हैं मैं तुमें 400 francis दे दूँगा लेकिन try करना कि तुम उस पैसों से बहुत ही pretty dress खरीद पाओ अब दिन बीचते गए और जो party का दिन था बॉल का जो दिन था वो पास आता गया और मेथिल्डा काफी उदास disturb दिखने लगी अब एक दिन उसका husband एक evening उससे पूछता है मेथिल्डा तुमें क्या हुआ है मैं देख रहा हूँ कि एक दो दिनों से तुम काफी strange behave कर रही हो मेथिल्डा इसका reply करती है मेरी पास party में पहनने के लिए कोई भी jewelry नहीं है मैं क्या करूँ मैं इसे poverty stick and look के साथ उस बड़ी party में नहीं जा सकती हूँ उससे अच्छा तो मैं party में नहीं जाती हूँ अब उसका husband reply करता है तुम कुछ natural flowers के साथ एक necklace बना लो वो तुम पे बहुत सुन्दर लगेगा इसे Mathilda convinced नहीं थी और फिर इसके बाद उसका husband बहुत ही जोर से चिलाता है हम लोग कितने stupid है तुम क्यों ना अपने दोस्त मेमी forrester से जाके कोई jewelry उधार में ले लो तुम return कर देना बाद में उसे अब ये सुनते ही Mathilda बहुत ही जारा खुस हो जाती है और कहती है हाँ तुम सही कह रहे हो मेरे दिमाग में तो ये idea आया ही नहीं था अब Mathilda next day अपनी दोस्त के पास चली जाती है और उसे एक jewel कर demand करती है मीमी forrester उसे अपने closet पस ले जाती है और jewelry select करने को कहती है अब Mathilda अलग-अलग jewels को देखती है लेकिन उसे कोई भी jewelry पसंद नहीं आती है और फिर उसे कहती है क्या तुमारे पास दूसरी jewelry नहीं है फिर अचानक ही उसकी नजर एक black satin box पे जाती है और जब उसे वो खोलती है तो उसके अंदर एक diamond necklace था और उस diamond necklace को पकड़ते ही उसक होता है अब Mathilda hesitated voice में अपनी दोस से पूछती है क्या तुम मुझे ये वाली necklace दे सकती हो अब उसकी दोस reply करती है हाँ तुम ले लो इस necklace को अब ball का दिन आता है यानि कि वो party का दिन आता है Mathilda बहुत ही ज़्यादा खुस होती है वो उस पूरे party में बहुत ही ज़्यादा pretty दिख रही होती है और वो काफी ज़्यादा smile कर रही होती है वो काफी joy में रहती है सारी men's उसके बारे में पूछ रही होते है आखिर वो कौन है वो बहुत ही ज़्यादा enthusiasm से dance करती है और वो पूरे party को बहुत ही ज़ादा enjoy करती है Mathilda के husband 12 बजते ही Saloon में जाके सो जाते अपने तीन और दूसरे दोस्तों के सार और उनकी वाइफस और Mathilda पूरे 4 बज़े तक बहुत ही ज़ादा enjoy करती है और dance करते रहती है अब 4 बज जाते है और वो लोग ball से निकलते है इसलिए वो सॉल से कवर कर देता है लेकिर ये देखती ही मेथिलडा उस पार्टी से तुरन निकलती है क्योंकि वो नहीं चाती थी कि कोई उसे उस पुरानी सॉल के साथ देख ले इसलिए वो तुरन थी उस बॉल से निकलती है और स्ट्रीट्स में वॉक करने लगती है रात जादा हो गई थी जिसके कारण उन्हें कोई भी कैब नहीं मिल रहा था इसलिए at the end उन्हें एक पुराना कैरिज मिलता है जिसमें वो लोग बैठते हैं और वो कैरिज उन्हें घर तक ड्रॉप कर देता है अब वो लोग घर में जाते हैं अब घर जाते के साथ जब मेथ मेथिल्डा अपने सौल को हटाती है तब उसे एक बहुत जादा बड़ा जटका लगता है उसका जो नेकलेस होता है डायमेंड का वो उसके गले में नहीं होता है अब वो जोर से चिलाती है और फिर उसका हजबेंड उसके पास आ जाता है कि आखिर क्या हुआ तुम इतने जोर से क्यों चिलाई अब मैं ठिल्ड बहुत ही जादा गपराते हुए कहती है मेरे पास नहीं है मेरे पास वो necklace नहीं है जो मैंने अपने दोस्ट से लिया था वो diamond necklace मेरे गले में नहीं है अब ये सुनते ही उसका husband कहता है क्या ये तुम क्या कह रही हो ये नहीं हो सकता है मेथिल्डा से पूछता है मेथिल्डा क्या तुम्हें याद है कि वो डायमेंड नेकलेस तुम्हारे गले में था उस पार्टी में मेथिल्डा रिप्लाई करती है हाँ मुझे याद है बाहर आते वक्त वो मेरे गले में ही था अब उसका हजबेंड कहता है चलते वक्त अगर तुम स्ट्रीट में उसे गिराती तो जरूर हमें सुनाए देता लेकिन हमें कुछ भी सुनाए ने दिया तुमने सायद उसे कैब में गिरा दिया मैथिल्डा कहती है हाँ यह पॉसिबल हो सकता है क्या तुमने उस कैरेज का नमबर देखा था उसका हस्वेंड रिप्लाई करत है और उस डाइमेंड नेकलेस को ढूढने निकल पड़ता है वो जब तक बाहर था तब तक मेंथिल्डा भी चैन से नहीं रहती है वो अपनी ड्रेस में वैसी ही पड़ी रहती है अब साथ बच जाते है और उसका हस्बंड डिटन होता है और उसके पास कुछ भी नहीं रह टाइम बीते गया, एक विक बीत जाता है, उनके सारे होप मर जाते हैं, अब वो लोग बहुत ही ज़्यादा उदास हो जाते हैं, अब वो लोग एक रॉयल सौप में जाते हैं, जहां से उन्हें सेम टू सेम वैसे ही डाइमंड नेकलेस मिल रहा था, और उसका कॉस्ट था 40,000 फ्रांसेज, जो की उनके लिए अनफॉर्डेबल था, कैसे भी करके दुकान वाला 36,000 फ्रांसेज पे उस नेकलेस को देने के लिए तैयार हो गया था, लाउजल के पास 18,000 फ्रांसेज थे, जो की उसके फादर ने उसके लिए छोड़ा था, बाकी के उसने बौरू किये थ इधर उधर से, कुछ उसने अपने दोस्तों से लिया था, कुछ उसने मनी लेंडर से लिया था, जिसके लिए उन्हें बाद में पे करना था, अब वो लोग दुकान में जाते हैं, और वो सेम टू सेम वैसे ही डाइमन निकलेस परचेस कर लेते हैं, 36,000 फ्रांसेज में, औ और फिर वो अपने दोस्त के पास जाती है, यानि मेथिल्डा फिर अपने दोस्त के पास जाती है, और उसे वो नेकलेस रिटर्न कर देती है, अब बहुत ही खराब टोन में उसकी दोस्त कहती है, तुम्हें ये नेकलेस पहले ही दे देना चाहिए था, मुझे इसकी अब इस दिन से उनकी पूरी लाइफ चेंज हो जाती है वो लोग डेप्ट में याने की कर्ज में डूब जाते हैं उन्हें सारी पैसे लोटाने थे जो की उन्होंने दूसरे लोगों से लिया था अब वो लोग अपना अपार्टमेंट को छोड़ देते हैं इवेन वो लोग म बीटी दिखा करती थी अब वो ओल्ड दिखने लगी थी अब वो बुड़ी दिखने लगी थी उसका हजबेंट भी दिन रात काम करने लगा था वो 10 साल तक दिन रात काम करके सारे कर्श तोड़ लेते हैं और फाइनली उनका 10 साल बार पूरा कर्श खत्म होता है चल रही होती है और उसके सामने से उसकी दोस मीमी फॉरेस्टर अपने बच्चे के साथ गुजर रही होती है वो तो नहीं पहचान पाती है मेमी फॉरेस्टर उसे नहीं पहचान पाती है क्योंकि मैथिल्डा पुरा चेंज हो चुकी होती है वो सोचती है कि क्या मैं अपनी द मुझती है, और फिर उसकी दोस्ट भी उसे पहचान लेती है, और कहती है, मैधिल्दा यह sniff क्या हो गया है, तुम इतने बदल क्यू गई हो? अब मैधिल्डा थोड़ा गुष्षे में रिप्लाई करती है, ये सारी चीजे तुम्हारी वज़े से हुई है तुम्हें याद है तुम्हारा वो नेकलेस वो डाइमंड नेकलेस सब उसी के वज़े से हुआ है अब मेथिल्डा सारी बाते उसे बता देती है और कहती है कि मैंने तुम्हें एक नया डाइमंड नेकलेस दिया तुम्हारी मेरी जो necklace था उसका cost बस 500 francis था और तुमने मुझे नया दे दिया है So guys, यहां हमारा chapter complete होता है और बस तुम लोगों से एक चीज कहना चाहूंगा कि life में जितना भी मिलता है किसी को उतना ही में खुस रहना चाहिए जितना तुम लोगों के पास है उसमें satisfied रहना बाकी तुम लोगों को वीडियो पसना आगा देन वीडियो को लाइक करना चैनल पे ने तुम सब्सक्राइब जरूर करना इससे तुम्हारे भाई को motivation मिलती है ताकि वो नया वीडियो अच्छे से बना सके तो चलो मिलते किसी और वीडियो में Thanks for watching the video झाल